Hello students, welcome to Magnet Brain. कैसे हैं आप सब? I hope आप सब बहुत अच्छे से होंगे। Myself Neha Verma from Magnet Brain. Students, Magnet Brain एक ऐसा यूट्यूब चैनल है जहां आपको किंडरगार्टन से क्लास ट्वेल्थ तक आपको आपके पूरे सिलेबस का वीडियो मिलता है स्टूडेंट्स। और हाँ, यहाँ पढ़ने का आपको कोई भी पेमेंट नहीं देना पड़ता। ये channel totally free of cost है और यहाँ पे टीचर्स आपको एक दो चैप्टर एक दो टॉपिक पढ़ाकर आपसे कोई भी पेमेंट नहीं डिमांड करते। ओके स्टूडेंट्स, तो चलिए फिर आज हम पढ़ाई शुरू करते हैं, लेकिन आज कुछ नया है। क्या नया है स्टूडेंट्स? आज हम शुरू कर रहे हैं कक्षा एक class 1 का हिंदी, आपकी एनसीईआरटी की हिंदी बुक का पूरा सिलेबस है ना। गुड न्यूज आप सभी के लिए। So class 1 students be ready, क्योंकि अब आपको अगर आपके class 1 की हिंदी में कुछ भी समझ में नहीं आता तो बस Magnet Brains की वीडियोस खोलिए class 1 की हिंदी की और सब कुछ समझ जाइए। कोई वीडियो कितने भी बार देखिए, ठीक है स्टूडेंट्स। तो स्टूडेंट्स देखिए, ये है आपकी हिंदी की एनसीईआरटी की बुक रिमझिम 1, रिमझिम बारिश। ठीक है स्टूडेंट्स, कवर पेज ही कितना प्यारा है, बहुत मजेदार बुक है हमारी। ठीक है, आप बुक पढ़ेंगे आपको बहुत मजा आएगा, बहुत सीखेंगे, बहुत फन फील्ड है, मीन्स हम बहुत सारी एक्टिविटीज करेंगे, बहुत मजे करेंगे और चीजें आपको बहुत इजीली समझ में आ जाएंगी। ठीक है स्टूडेंट्स, तो आज हम करेंगे, आज हम देखेंगे आपकी बुक्स में कितने पार्ट, कितने आपके चैप्टर्स हैं, कितने पार्ट हैं और उनमें उनके क्या-क्या नाम हैं। ठीक है स्टूडेंट्स, आपकी बुक जैसे ही आप ओपन करोगे ना, आपके फ्रंट पेज पे कुछ लाइनें लिखी हैं। क्या लिखी है? हरा समंदर गोपी चंदर, बोल मेरी मछली कितना पानी, है ना। हरा समंदर गोपी चंदर, बोल मेरी मछली कितना पानी। ये क्या है? ये एक बाल गीत है। ठीक है, इसे खेल खेल में हम बहुत सारे खेल खेल सकते हैं। कैसे? हरा समंदर गोपी चंदर, बोल मेरी मछली कितना पानी, आगे पानी पीछे पानी, ऊपर पानी नीचे पानी, दाएं पानी बाएं पानी, है ना स्टूडेंट्स। तो ये गेम है और ये एक बाल गीत है, इसे गुनगुनाओ। जब भी हिंदी स्टार्ट करो इस गीत के साथ ओपन करो, हरा समंदर गोपी चंदर, बोल मेरी मछली कितना पानी। ओके स्टूडेंट्स, तो चलिए हम देखते हैं आपकी बुक में। आ, पहले तो स्टूडेंट्स 23 चैप्टर्स हैं। कितने पार्ट हैं इसमें? 23, है ना। 23 को हिंदी में हम क्या बोलते हैं? 23। 20, लुक here, yes, 23, इतने हमारे पार्ट हैं आपकी Rimjhim Book में। ठीक है, जो हम कंप्लीट कर लेंगे, बड़ी जल्दी कंप्लीट कर लेंगे, लेकिन मजे के साथ कंप्लीट करेंगे ताकि आपको हिंदी पढ़ने में बहुत मजा आएगा। ठीक है स्टूडेंट्स, तो चलिए हमारा जो पहला पार्ट है उसका नाम क्या है? झूला।
झ झ में बड़े ओ की मात्रा, ल ल में आ की मात्रा। झूला, झूला पता है ना, स्विंग, ठीक है। तो इस पार्ट में ये कविता है जिसमें हम झूले के बारे में पढ़ेंगे। झूले आप इंजॉय करते हैं ना, पार्क में जाते हैं वहां पे झूले ही झूले हैं, घरों में भी झूले लगे होते हैं, ठीक है स्टूडेंट। तो आपका पहला पार्ट है झूला, ठीक है। उसके बाद हमारा जो दूसरा पार्ट है आम की कहानी। आम, आम तो बहुत पसंद होता है हम सबको, मैंगो है ना, जो गर्मियों के मौसम में आता है, ठीक है स्टूडेंट। बहुत ही रसीला सा फ्रूट, रसीला सा फल है आम, है ना स्टूडेंट। तो आम की कहानी पढ़ेंगे हम, ठीक है। ये एक चित्र कथा है, चित्र के माध्यम से आपको कथा बताई गई है, स्टोरी समझाई गई है, ठीक है। पाठ तीन, अब पाठ तीन भी आपका आम से रिलेटेड है। आम की टोकरी, टोकरी मीन्स बास्केट, ऐसी टोकरी जिसमें आम ही आम हो, सोचो कितना मजा आएगा अगर मिल जाए तो, है ना। उसके बाद पाठ चार है आपका patte hi patte. उस पाठ में आपको अलग अलग तरह के पत्ते दिखाई देंगे। पत्ते मीन्स पेड़ों के पत्ते, लीव्स, ठीक है, patte hi patte. पाठ पांच आपका है पकौड़ी। पकौड़ी, भजिया पकौड़ी, है ना, मम्मी बनाती है जब बारिश होती है तो पकौड़ी। पाठ छह है आपका छुक छुक गाड़ी। छुक छुक गाड़ी माने ट्रेन, ठीक है स्टूडेंट्स। तो इस पार्ट में आप छुक छुक गाड़ी के बारे में पढ़ेंगे, राइट। पार्ट सात, पार्ट सात है आपका जो एक कविता है रसोई घर। रसोई घर मीन्स किचन। किचन को जो हमारे घर में किचन होता है ना, जहाँ पे खाना पकता है, जहाँ कुकिंग होती है, उसको हिंदी में क्या बोलते हैं? रसोई घर, ठीक है स्टूडेंट। तो रसोई घर की कविता पढ़ेंगे हम। पाठ आठ है आपका हो म्याओ सो रही है। हो म्याओ सो रही है। म्याओ कौन होती है? बिल्ली, बिल्ली मौसी। तो इस कविता में क्या बिल्ली मौसी सो रही है, ये देखेंगे हम, ठीक है। उसके बाद है मकड़ी लकड़ी ककड़ी। राइमिंग हुआ, आपको कुछ सुनाई दिख रहा है? एंड में क्या हुआ, हम जब चीजों को, शब्दों को बोल रहे हैं तो लय आ रही है, राइमिंग हो रहा है। मकड़ी लकड़ी ककड़ी, डी डी डी, ठीक है, मकड़ी लकड़ी ककड़ी, ठीक है। चलो आगे बढ़े। यस, पाठ नौ है हमारा बंदर और गिलहरी। गिलहरी माने पता है ना, स्क्वेरल, ठीक है। बंदर मीन्स मंकी। तो ये कहानी किसके बीच में है? बंदर और गिलहरी के बीच में, जो हम पाठ नौ में पढ़ेंगे, ठीक है। पाठ दस है आपका पगड़ी। पगड़ी क्या होती है? जो सर पे बांधी जाती है, पगड़ी, ठीक है। पाठ ग्यारह है आपका पतंग, काइट, सर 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 उड़ी पतंग, ओके। पाठ बारह है आपका गेंद बल्ला। गेंद बल्ला मींस, गेंद मींस बॉल, बल्ला मींस बैट, ठीक है। तो बैट बॉल, गेंद बल्ला के ऊपर ये पाठ है आपका। पाठ तेरह है आपका बंदर गया खेत में भाग। कोई एक बंदर है जो खेत में भाग गया, ठीक है। पाठ चौदह है आपका एक बुढ़िया, एक बुढ़िया, ठीक है। पाठ पंद्रह है आपका मैं भी, मैं भी, राइट स्टूडेंट। पाठ सोलह है आपका लालू और पीलू। हम इस पाठ में देखेंगे भाई कौन लालू है कौन पीलू है, लेकिन ये कहानी है लालू और पीलू के ऊपर, ठीक है। तो यहाँ पे हमारे पाठ सोलह हो गए। पाठ सत्रह है हमारा चकई के चकदुम। कितना मजेदार है, पाठ का नाम ही मजेदार है, तो सोचिए पाठ कितना मजेदार होगा, चकई के चकदुम, ठीक है। पाठ अठारह है हमारा छोटी का कमाल। कोई छोटी है और वो क्या कमाल करेगी, ये हम पाठ अठारह में देखेंगे, वन एट एटीन में, ठीक है। पाठ उन्नीस, पाठ उन्नीस, नाइनटीन में हम देखेंगे चार चने, चार चने, ठीक है। पाठ बीस, लेसन ट्वेंटी में हम देखेंगे भगदड़। भगदड़ क्या होती है? ऐसे भागते हैं लोग इधर उधर, उसे क्या बोलते हैं? भगदड़, राइट। पाठ इक्कीस है हमारा हलीम चला चांद पर। कौन चला चांद पर? हलीम चला चांद पर, राइट। पाठ बाईस है हमारा हाथी चल्लम चल्लम, हाथी चल्लम चल्लम, ठीक है। अब हमारा जो लास्ट और अंतिम पाठ है पाठ तेईस, सात पूछ का चूहा। कभी आपने ऐसा चूहा देखा है जिसकी सात पूछे हैं? सात पूछ। वैसे चूहे की एक ही पूछ होती है ना, लेकिन हमारे इस चूहे की सात पूछे हैं, पूछ, टेल। ओके स्टूडेंट, तो देखा आपने हमारी इस जो किताब है रिमझिम वन, इसके पार्ट के नाम ही कितने इंटरेस्टिंग है, तो सोचिए चैप्टर्स कितने मजेदार होंगे, है ना स्टूडेंट। तो हम आपका हर एक चैप्टर टॉपिक वाइज पूरा कंप्लीट करेंगे, हर एक एक्सरसाइज कंप्लीट करेंगे, ठीक है स्टूडेंट। और झूला जो हमारा पार्ट एक है झूला, इसके पहले कुछ आमुख, कुछ स्टार्टिंग दी गई है। जब आप स्कूल जाते हैं पहली बार तो क्या-क्या पढ़ते हैं, क्या-क्या देखते हैं, वो भी हम करेंगे, ठीक है स्टूडेंट्स। तो ये आपको पूरा आपका क्लास वन का एनसीईआरटी के बुक का सिलेबस यहाँ Magnet Brains पे मिलेगा, ठीक है, चैप्टर वाइज, टॉपिक वाइज। तो बस बने रहिए Magnet Brains के साथ और वीडियोस देखिए और अपनी हिंदी मजबूत और मजे से पढ़िए, राइट।
तो ये स्टूडेंट्स ये थे हमारे तेईस चैप्टर्स जो कि अब हम स्टार्ट करेंगे, राइट स्टूडेंट्स। सो आपको ये सब कुछ मिलेगा Magnet Brains पर, राइट। और यहाँ पे क्या क्या मिलता है, यहाँ आपको किंडरगार्टन से क्लास ट्वेल्व तक ऑनलाइन स्कूल एजुकेशन बिल्कुल फ्री में मिलती है। मीन्स आपको स्कूल की जो एजुकेशन जो आप स्कूल में पढ़ते हैं ना, वो यहाँ पे फ्री में मिलता है। ओके स्टूडेंट, तो बस अब हम जब नेक्स्ट टाइम मिलेंगे तो अपने class 1 की हिंदी का टॉपिक स्टार्ट कर देंगे। तो बस बने रहिए Magnet Brains के साथ। Bye bye student, take care.